दोस्तों बीत शुक्रवार 24 फरवरी को सिनीमा घरो में रिलिस हुई थी बॉलिवूट के खिलाड़ी अक्षे कुमार के फिल्म सेल्फी जिसको आज सिनीमा घरो में छटवा दिन चल रहा है और फिल्म बॉक्स आफिस पर ठीक ठाक कलक्शन कर रही है तो दोस्तों बात करने वाले हैं इस वीडियो में सेल्फी फिल्म के पूरे 6 दिनों के वर्ल्ड वाइड बॉक्स आफिस कलक्शन के बारे में इंडिया में फिल्म के अभी तक टोटल कितरी कमाई हो चुकी है वही फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितरा का लक्षन हो चुका है तो दोस्तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा लेकि दोस्तो उससे पहले अगर आप बॉलिवूड के खिलाड़ी अक्षे कुमार को एक बेहितनी नभी रिता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथे साथ इस चेनल को भी जरूर सबस्क्राइब कर लीचेगा दोस्तों अगर बात करें फिल्म सेलफी की तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलू कि साल 2019 में रिलिस हुई थी मलियालम की फिल्म ड्राइविंग लाइसंस और उसी फिल्म का ओफिशिल रिमेक थी अक्षे कुमार की फिल्म सेलफी और सेलफी से बहुत ज्यादा उम्मीदे थी अक्षे कुमार और अक्षे कुमार की फैस को और यही वज़ा थी कि फिल्म के रिलिस से पहले ही फिल्म का पिर्मोशन जमकी किया गया फिल्म के पिर्मोशन में कोई भी कमी नहीं छोड़ी गई थी और जब फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था तो ट्रेलर भी ओडियर्स को खूब पसंद आया था उसके बाद एक के बाद एक गाने फिल्म के रिलीज हुए मैं खिलाडी तू अनाडी ने तो बड़े बड़े रिकॉर्ट बना दिये लेकिन दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ी बात अक्षे कुमार सबसे बड़े सुपरिस्टार अक्षे कुमार इतने बड़े सुपरिस्टार लेकिन सैल्फी फिल्म ने जिस तरह से box office पर performance दिखाईए वो बहुत ही निराजना के आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलू कि राजबहता की डिरेक्शन में ये फिल्म बनी थी जिसका budget लगबग 80 करोड रुपे का था तो मैं फिल्म को पूरे इंडिया के अंदर 3 करोड 80 लाख रुपे दूसरे दिन फिल्म ने कमाए 3 करोड 80 लाख रुपे तीसरे दिन फिल्म का कलेक्शन रहा 3 करोड 95 लाख रुपे और चौते दिन फिल्म ने कमाए 1 करोड 30 लाख रुपे तो अपने पहले चार दिनों में फिल्म सेल्फी ने 11.60.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000 6 दिनों का टोटल बॉक्स आफिस कलक्शन 13 करोड 70 लाख रुपे इंडिया से हो रहा है तो वही फिल्म पूरे वल्ड में 20 करोड रुपे का अकड़ा पार कर रही है उम्मीद ही कि अक्षे कुमार की ये फिल्म कम से कम 50 करोड तक तो पहुँच जाएगी लेकिन जिस तरह से फिल्म चल रही है बॉक्स आफिस पर मुझे लगता है कि 30 करोड तक भी फिल्म पहुँच रही बहुत मुश्किल है और अक्षे कुमार के करियर की सबसे बड़ी डिसास्टर साबित हूँ ये फिल्म सेलफी